नमस्कार मैं हूँ श्वेत अच्छा और आप देख रहे हैं आज तक गुलाबी नगरी जैपूर आज बारिश से बेहाल हो गई सडक पर ऐसा सहला बहता हुआ दिखा जैसा कि ये शेहर की लोगों ने कई वर्षों में नहीं देखा होगा कई घंटे की बारिश से हाल ये हो गया कि विधायक भी वक्त रहते विधानसबा नहीं पहुँच पाई लेकिन आज पालिट के दिल में सीट नहीं मिलने की टीस पैदा हो गई अध्यक जी जब आपने मेरी सीट में बदलाव किया मैं सुबह पौनिगारा बजे हाउस के इंदर आया और सीट को यहाँ पर पाया मैं बहुत लंबा इंटर्वेंशन नहीं करना चाहता हूँ लेकिन पहले जो मैं वहाँ बैटता था तो सुरक्षित था सरगार का हिस्सा था फिर मैंने सोचा कि अध्यक्ष मौदे ने और हमारे चीफ विप साब ने मेरी सीट यहाँ पर क्यों रखी है दो मिट मैंने सोचा और फिर देखा कि यह सरद है पक्ष है विपक्ष है और सरद पर किसको बेजा जाता है सबसे मजबूत योद्दा को बेजा जाता है और आज इस पुश्वास मत में जो चर्चा हो रही है उसमें बहुत सी बाते बोली गई बहुत सी बाते बोली जाएंगी समय के साथ साथ सब बातों को खुलासा होगा आज मैं भाशन देने के लिए खड़ा नहीं हुआ हूँ दक्ष मौदे लेकिन मैं अतना कहना चाहता हूँ जो कुछ कहना था सुनना था चाह मैं हूँ चाह मेरा कोई साथी हो हम लोगों ने जिस डॉक्टर के पास अपने मर्ज को बताना था वो बता दिया इलाज कराने के बाद हम सब सब लोग आज सवासो दो यहां सदन में खड़े हैं और सदन के अंगर जब हम सब लोग आए हैं तो कहने सुनने वाली बातों को परेहटकर आज बास्विक्ता पर ध्यान दिना पड़ेगा धरातल पर जब हमने सकल संकप लिया बैठकर बातें क करीं सारी बात खतम करका राज सदन में जब परवेश किया है तो इस सरत पर कितनी भी गोला बारी हो हम सब लोग और मैं कवच और ढाल गदा और भाला बनकर यहां पर सुरक्षित रखूँगा तक बताना चाहता हूँ तो सचन पालेट को सीट नहीं मिलने पर उनकी जो टीस थी वो आपने देखी लेकिन कुछ ही घंटों की बारिश में किस तरह से जैपूर पानी पानी हो गया वहां के लोगों की टीस अब आपको दिखाते हैं जैपूर पर जल अटैक शहर की सड़कों पर दिखा सैला सड़कों पर समंदर दूबी कारें जैपूर का ऐसा हाल सालों में इस शहर के लोगों ने कभी नहीं देखा बारिश के बाद मानोश सड़क पर समंदर बन गया हो बारिश के बाद सड़के मानो समंदर बन गई हूँ कारों की हालत देखी बारिश का पानी ऐसा भरा कि कई कारें पूरी तरह इन में डूप गई कुछ कारें पलट गई जस दिन सरकार के किस्मत का फैसला होना था ठीक उसे दिन राजस्थान में सड़कों पर आ गया सैलाब हर दरफ बानी बानी जैपुर के एक मुख्य सड़क पर इस रफतार भरे सैलाब को देखिए जैसे कोई उभंती बरसाती नदी शहर में घुस आई हो लोग घरों के भीतर से हैरान इस सैलाब को देख रहे थे बाहर कदम रखना मतलब मौत को दावत देना इस सैलाब में कारें आधी डूबी दिखी और शहर के कुछ दूसरे इलाकों का भी यही हाल था बारिश में कई जगहों पर गाणियां भस गई और जाम लग गया गया चैनल जायपुर में आज सूबह से ही जमा जम बाषय हो रही आ बारिश के वरे से देख सकते हैं किस तरह से जो सड़क है वो तालाब बन गये हैं सारे सड़के इसी तरह से नदी की तरह धारा पहरी अब देख सकते हैं मेरे पैर के नीचे जैपुर में गुर्वार की आधिरात से जो देज बारिश का सिलसिला शुरू हुआ वो आज दोपहर तक नहीं थमा यहां तक कि सबसे एहम विधानसभा सत्र के लिए आते विधायक भी बारिश में फंस गए और विधानसभा की कारवाही को स्थगित करना पड़ा बारिश के इस मार से गुलावी नगरी को बढ़ने में वक्त लगेगा जल प्रले की मार खत्म होने के बाद पता चलेगा कि कहां कितना नुकसान हुआ जैपुर से शर्दकुमार के साथ आज तक देरो तो गुलावी नगरी का हाल आपने देखा आपको गुजरात लिए चलते हैं और मौनसून में गुजरात पर किस तरह से कुद्रत का कहर बरस रहा है यह आपको हम दिखाते हैं दरसल सूरत राजकोट जैसे शहर पानी पानी हो गए हैं मौसम विभागने अगले कुछ दिन और भारी बारिश का अलर्ट दिया है गुजरात में मुसीबत की पानी इस वक्त बरस रही है सूरत राजकोट बनास काठा सुरेंदर नगर द्वार का गुजरात के इलाके जबरदस्त बारिश का कहर जहल रही है नदियाओ फान पर हैं दुगान मकान डूब रहे हैं उद्रत के कहर की जो तस्मीरे गुजरात से आ रही हैं वो डरा रही है बार बारिश ने सूरत शहर की क्या हालत कर दी है उसके तस्मीरें आपके सामने है शहर की गलियों तक में पानी की घुस पैठ हो गई है बारिश का पानी कमर तक आ गया है देखे बारिश के पानी में पूरा मंदिर डूबा हुआ है मंदिर के आसपास का इलाका जल मगन है कई गाउं का संपर्क तूट गया है जबर्दस्त बारिश से नदी नाले उफान पर है यहाईश इलाकों में पानी भरने से लोग परिशान है जिंदगी पर मानो ब्रेक सा लग गया है गुजरात के सुरिंद्र नगर की भी यही हालत है जबर्दस्त बारिश की वज़े से कई लाकों में पानी भर गया है नदी नाले का पानी उफान पर है हालत यह है बारिश का पानी घरों में घुसाया है खेत खलियान भी पानी में डूब रही है गुजरात के द्वारका में भी बाड जैसे हालात हो गए है गाउं की सडकों पर नाव चल रही है बाड में फंसे लोगों को किसी तरह बहार निकाला जा रहा है कल गुजरात की राजकोट से आईन तस्वीरों ने भी डरा दिया राजकोट में भारी बारिश के वज़े से अंडर पास में पानी भर गया अंडर पास में सवारियों से भरी परिवान निगम के बस फंस गई, पानी का स्तर देख कर लोग घबरा गए, हिम्मत दिखा कर बस की सवारियां कमर से उपर आचुके पानी में उतर गई, किसी तरह खुद को संभाला इस महिला सवारी को देखी, जैसे तैसे पानी को पार कर रही हैं, पीछे कई और सवारियां भी हैं, जो खुद को और अपने सामान को बचाने की जद्दो जहद कर रही हैं अंडर पास में तो कई जगा पानी सवारियों की गर्दन तक आ गया, कुछ ऐसे भी थे, जो बस की छट पर चड़कर जान बचाने लगे अच्छी बात ये थी के मुसीबत में सवारियों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा, मदद के लिए स्थानिय लोग भी आ गए एक एक कर सवारियों को सुरक्षित बाहर निकाला, पानी से बाहर आते ही लोगों ने राहत की सांस ली जेसी भी मशीन के मदद से बस को भी भाहर निकाला गया गुजरात के कई जिलों में जबरदस्थ बारिश हो रही है, मौसम विभाग ने आगे भी भारी बारिश का लड़ दिया है सुरत से गोपी घांगर के साथ आज तक दिरो गुजरात में मौनसून की मार है राचकोट की तस्वीर आपने देखी लेकिन आपको बता दे कि गुजरात में भी सबसे ज़ाद आगर बुरा हाल किसी जगह का है तो वो है सुरत पूरे शहर में पानी भरा हुआ है एक बार की तस्वीरों को देखर आपको अंदाजा हो सकता है कि कितने बतर यहाँ पे हालात है दरजनो कॉलिया तीन से चार फुट पानी में डूबी हुई है लोगों ने घरों की छट पर शरन ले रखी है ये देखिए तस्वीरे किस तरह से लोग घरों की छट पर है नीचे आ नहीं सकते क्योंकि घर के निचले माले में पानी भरा हुआ है लोगोंने घरों की छट पर इस वज़ए से शरन ले रखी है शहर में इतना पानी भरा हुआ है कि आना जाना पूरी तरह से ठप हो गया है कोई अपने घर से भी थोड़ी दूर आगे निकल नहीं पा रहा दरसल बारिश और बार की मार चौतरफा है पहाडी इलाकों में बीते तीन दिनों से जोड़दार बारिश हो रही है पहाड दरक रहे हैं, खत्रा बढ़ रहा है भूस खलन के चलते, उत्रा खंड और हिमाचल में कई जगों पर पहाडी रास्ते बंद करने पड़े हैं जैपूर पर जल अटैक शहर की सड़कों पर दिखा सैला जैपूर बना जलपूर सड़कों पर समंदर टू भी कारें जैपूर का ऐसा हाल सालों में इस शहर के लोगों ने कभी नहीं देखा बारिश के बाद मानों सड़क पर समंदर बन गया हो बारिश के बाद सड़के मानों समंदर बन गई हो कारों की हालत देखी बारिश का पानी ऐसा भरा कि कई कारें पूरी दरह इन में डूप गई कुछ कारें पलट गई ठीक उसे दिन राजस्थान में सड़कों पर आ गया सैलाब हर तरफ पानी पानी जैपुर के एक मुख्य सड़क पर इस रफतार भरे सैलाब को देखिए जैसे कोई उभंती बरसाती नदी शहर में घुस आई हो लोग घरों के भीतर से हैरान इस सैलाब को देख रहे थे बाहर कदम रखना मतलब मौत को दावत देना इस सैलाब में कारें आधी डूबी दिखी और शहर के कुछ दूसरे इलाकों का भी यही हाल था बारिश में कई जगहों पर गाड़िया फस गई और जाम लग गया जैपूर में आज सुबसे ही जमा जम बारिश हो रही है बारिश के वज़े से देख सकते है लोग तालाब बन गया है सारे सडके इसी तरह से नदी की तरह धरौ भरी आप देख सकते है मेरे पैर के नीचे देखे कितनी तेज ये बहाव है ये सड़क है ये हाईपोर्थ है और विधान सभा है विधान सभा के सामने देखे किस तरह के हालत है गाड़ियां जगा जगा बंद हो गई है पुलिस कर्मी जो है ये निकालने में लगे हुए है लेकिन हालत यहां काफी जैपुर में गुरुवार की आधिरात से जो तेज बारिश का सिल्सिला शुरू हुआ वाज दोपहर तक नहीं थमा यहां तक कि सबसे एहम विधानसभा सत्र के लिए आते विधायक भी बारिश में फंस गए और विधानसभा की कारवाही को स्थगित करना पड़ा बारिश के इस मार से गुलाबी नगरी को बढ़ने में वक्त लगेगा जल प्रले की मार खत्म होने के बाद पता चलेगा कि कहां कितना नुक्सान हुआ जैपुर से शरत कुमार के साथ आज तक बेरो बारिश और लैंसलाइट से उत्राखन के कई जिले भी बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं जूद्र प्रयाग में कई जगह पर जमीन धस गई है जिससे घर जमीन दोज हो गए हैं केदार घाटी के कई गाओं में बारिश कहर बन का तूटी है कई घरों में पड़ी दरारें आपको साफ देखने को मिलेगी कि किस तरह से यहां पर बारिश का कहर दिखा है लोग घबराए हुए हैं अब यह देखिए आप अंदाजा लगा सकते हैं किसी का घर अगर इस तरह से बीच से ही तरक जाए तो उनकी क्या स्थती होगी रुकरेंगे अगली खबर का कोरोना का कोहरा पूरी दुनिया में जा रही है इस बीच रूस के वैक्सीन की खबर बड़ी राहत लेकर आई है हाला कि रूस के दावों पर डबलू एचो सवाल खड़े कर रहा है लेकिन रूस ने साफ कर दिया है कि उसकी वैक्सीन पूरी तरह से सुरक्षित है और कोरोना के खलाफ लड़ने में पूरी तरह से कारगर है रोस के वैक्सीन बनाने के दावे पर डबलू एचो ने सवालिया निशान खड़ेखी है रोस का दावा है कि दो साल तक उनकी वैक्सीन कोरोना के खिलाफ सॉलिड है लेकिन डबलू एचो का कहना है कि पेस्टू और पेस्ट्री ट्रायल पूरा होने से पहरे उत्पादन शिरीम नहीं होना चाहिए हमारे पास वैक्सीन को लेकर जरूरी जानकारी नहीं है जिस पर हम फैसला कर सकें हम रोस के साथ लगातार बाचीत के जरिये ज्यादा से ज्यादा जानकारी लेने की कोशिश कर रही हैं ताकि इस प्रॉड़क्ट को समझा जा सके वैक्सीन की सुरक्षा और सटीक्ता को लेकर लगातार एक्सवर्ट सवाल खड़े कर रहे हैं क्योंकि ट्रायल के तरीके वैक्सीन के पहमाने के मुतादिक नहीं है वैसे रूस ये जानता है कि ये वही विश्वस्वास संगठन है जिस पर कोरोना को लेकर चीन की मदद के आरोप लगे थे प्रॉम्प में तो को चाइनीज वारस तक कह डाला था और तमाम मदद पर तालाबंदी कर दी थी चीन से लेके अमेरिका, बिटिन, भारत, सभी वैक्सीन की रिसर्च में दिन रात लगे है लेकिन भूस का दावा दुनिया को किस हद तक बचाएगा आज तक ब्यूरो